Good morning students students आज हम पढ़ेंगे how participants saw the movement कि पार्टिसिपेंट्स ने किस तरीके से मूवमेंट का देखो। Let's let us now look at the different social group the participant in the civil disobedient movement हमने देखा कि सभी जो हमारा सिविल डिसोबीडिएंट मूवमेंट था, उसमें सभी जो सामाजिक समूह थे अलग अलग सब जो सोशल ग्रुप्स थे, उन्होंने पार्टिसिपेट किया था। लेकिन कौन कौन से वो ग्रुप थे जिन्होंने पार्टिसिपेट किया था? क्यों उन्होंने पार्टिसिपेट किया था और क्या उनके आइडल्स थे, ठीक है? और उन सब के लिए क्या क्या जो स्वराज का मीन्स था वो क्या था? जैसे अभी हमने पहले पढ़ चुके हैं कि प्लांटेशंस के लिए जो था आ, स्वराज का मीन्स अलग था, ठीक है? उनका मतलब ये था कि हम लोग को आ, हमारे गाँव में ज़मीन मिल जाएगी, हम लोग कहीं भी आ जा सकते हैं। तो ऐसे ही सभी ग्रुप्स ने अलग अलग मीनिंग्स जो है इसका निकाला अलग अलग इसके लिए ऑफ़ यूसेस को देखा। In countryside rich peasant communist like the Patidars of the Gujarat of the Uttar Pradesh were active in movement जो गाँव कंट्री साइड से, यानी जो गाँव के जो अमीर जो संपन्न पीसेंट से किसान थे जो उनकी कम्युनिटीज़ थी, जैसे कि गुजरात के पट्टीदार और उत्तर प्रदेश के जो जाट थे, वो इस आंदोलन में, इस मूवमेंट्स में क्या थे, एक्टिव थे। Being producer of the commercial group they were very hard hit by the trade depression and falling price और क्या हुआ था, व्यावसायिक जो उनकी फ़सल थी, उन फ़सलों की खेती करने के कारण इन, इनके व्यापार में जो है मंदी आ गई थी। और जो ये सारे सामान थे, उनकी कीमतें क्या है, बहुत कम होने लग रही थी, जिससे वो बहुत ज़्यादा परेशान हो रहे थे। ठीक है? तो जब उनकी जो ये नकद आय थी वो ख़त्म होने लगी तो उनके लिए सरकार को जो वो टैक्स देते थे, जो लगान चुकाते थे, वो उनके लिए क्या हुआ, पॉसिबल नहीं हो पाया। ठीक है, रेवेन्यू देना जो गवर्नमेंट डिमांड करती थी रेवेन्यू की, वो नहीं दे पा रहे थे। And the refusal of government he reduce revenue demand lets lead to widespread resentment. ठीक है, तो अब क्या हुआ, जो संपन्न किसान थे वो क्या है, आ, उनमें क्योंकि वो सरकार को जो है लगान नहीं दे पा रहे थे, लेकिन सरकार क्या थी, उस लगान को कम करने के लिए तैयार ही नहीं थी। तो उनमें बहुत ज़्यादा क्या है, पीजेंट जो है बहुत ज़्यादा उनमें रोष आ गया, वो बहुत ज़्यादा क्या है गुस्से में आ गए कि आ, और इसलिए उन्होंने क्या किया, वो सिविल डिसोबीडिएंट मूवमेंट में जो है पार्टिसिपेट करने लग गए। ठीक है, यानी क्योंकि वो सरकार के ऊपर अपना गुस्सा दिखाना चाहते थे। The, uh, the, these rich peasants become enthusiastic uh, supporter of the civil disobedience movement, organizing their community. और इन्होंने क्या किया, अपनी कम्युनिटी बना ली, ठीक है, एकजुट हो गए और इन्होंने अपने समुदाय जो है एक पूरा समुदाय इकट्ठा कर लिया। और कई बार इन्होंने क्या किया था, जो आ, आ, कई बार ऐसा था जो फोर्सिंग रिलुकेंट मेंबर थे, यानी जो अनिच्छुक सदस्य थे, जो इनमें पार्टिसिपेट नहीं लेना चाहते थे उनको क्या क्या इन्होंने बहिष्कार करने के लिए मजबूर कर दिया, ठीक है। कुछ लोग ऐसे भी थे जो गवर्नमेंट का जो है बहिष्कार नहीं करना चाहते थे, गवर्नमेंट की जो है फेवर में थे, तो वो क्या है उन्होंने भी इनको क्या किया, उन्हें मजबूर किया, ठीक है। और उनके लिए स्वराज की जो लड़ाई थी वो किसके लिए थी, सिर्फ जो वो रेवेन्यू था, हाई रेवेन्यू की जो है उसको उसके अगेंस्ट थी, यानी वो हाई रेवेन्यू नहीं देना चाहते थे, इसलिए वो स्वराज के लिए जो है लड़ाई कर रहे थे। But they were deeply disappointed when the movement was called off in 1931 without the revenue rates began revise. यानी उनको बहुत ज़्यादा निराशा हुई जब उन्हें नाइनटीन थर्टी वन में जब ये जो मूवमेंट था ये वापस ले लिया गया, ठीक है, और बिना किसी जो है कि जो लगान था, लगान में बिना किसी लगान को घटाए उनके रेट में को बदले हुए और ये वापस ले लिया गया। तो क्या है किसान, जो ये प्लांट किसान थे, ये जो पूरे पीजेंट्स थे, ये बहुत ज़्यादा क्या है निराश हुए। So when the movement was restarted in 1932 many of the them refuse to participate. और इसी वजह से जब 1932 में गांधी जी ने इस जो मूवमेंट को दोबारा शुरू किया था तो ये जो है उसमें पार्टिसिपेट नहीं लिया, ठीक है, इन्होंने उसमें हिस्सा नहीं लिया। The poorer peasantry were not just interested in the lower of the revenue demand. और जो गरीब थे वो केवल लगान में कमी, वो केवल लगान में कमी नहीं चाहते थे, बल्कि वो तो ये उनमें से तो बहुत सारे किसान ये भी चाहते थे कि जो ज़मींदार से वो पट्टे पर ज़मीन लेकर जो खुद की खेती कर रहे हैं, ठीक है, वो खुद की खेती करने लग जाए, ठीक है। ये चाहते थे कि जो उनकी कल्टिवेटिंग लैंड है, they had rented for land land lorders, यानी वो लैंड लैंड ओनर से जो लैंड लॉर्ड्स थे उनसे क्या है वो ज़मीनों से पट्टे पर ज़मीन लेकर खेती कर रहे थे, ठीक है। तो वो क्या कहते हैं, ये जो आ, इतना सारा मंदी का टाइम है, इसमें क्या है उनकी जो आमदनी गिर रही है, यानी उनको प्रॉफिट तो हो नहीं रहा है, उनके सारे प्राइसेस क्या है वो बहुत ज़्यादा क्यों है कम हो रहे थे, ठीक है। तो इससे क्या था, जो छोटे पट्टेदार थे, छोटे पट्टेदारों के लिए जो ज़मीन का किराया चुकाना भी बहुत ज़्यादा मुश्किल होगा हो गया था। तो वो ये चाहते थे कि उन्हें ज़मींदारों को जो भाड़ा चुकाना था वो वो माफ़ कर दिया जाए, ठीक है। ये तो छोटे किसान चाहते थे कि यानी क्योंकि वो क्या करते थे, जैसे अभी हमने ये कि वो जो ज़मीन लेते थे उस पर पट्टे पर लेकर खेती करते थे, लेकिन ये सारे प्रॉफिट जो है उनको नहीं होता था क्योंकि बहुत ज़्यादा मंदी चल रही थी। तो वो ये चाहते थे कि उनको ये जो रेंट देना पड़ता था वो क्या है, रेंट जो है वो उनका माफ़ कर दिया जाए।
They join they join variety of radical movement often led to socialist and communist. और उन्होंने क्या किया, रेडिकल्स जो आंदोलन में हिस्सा लिया, जिसमें क्या थे, समाजवादी और कम्युनिस्ट लोग जो थे, ठीक है। Apprehensive of rising issue of might upset the rich peasant and landlords, the Congress were un unwilling to support no rent campaigning to most uh, place. और जो जो अमीर किसान थे और जो ज़मींदार थे, क्योंकि वो नाराज़ हो गए थे, तो उनकी नाराज़गी के डर से कांग्रेस जो थी वो भाड़ा विरोधी आंदोलन को समर्थन देने में जो है वो उससे मतलब घबरा रही थी, ठीक है। इसी कारण जो गरीब किसान थे वो किसानों और कांग्रेस के बीच क्या है, बहुत अनिश्चित जो है उनके संबंध जो है वो अच्छे नहीं थे, ठीक है। यानी अच्छे हों या नहीं हो, इस तरीके से उनके ये उनके टाइम में ये बना हुआ था कि भाई आ, हमें सही रखना है या नहीं रखना है, वो कांग्रेस भी डर रही थी। What is about the business class, अब जो थी आ, जो बिजनेस क्लास थी यानी जो व्यावसायिक वर्ग थे उनकी स्थिति क्या थी। How did they relate to the civil disobedient, और वो सिविल डिसओबीडिएंट से कैसे रिलेटेड थे। ड्यूरिंग द फर्स्ट वर्ल्ड, जैसे फर्स्ट वर्ल्ड वॉर थी तो इंडियन मर्चेंट्स और इंडस्ट्रियलिस्ट जो थे made a huge profit, become powerful. और वो क्या था, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के दौरान जो व्यापारी थे, जो उद्योगपति थे, उन्होंने बहुत सारा लाभ कमाया, ठीक है, और वो बहुत ज़्यादा शक्तिशाली हो गए थे। Keen to expanding their business, they now reacted against colonial policies and restrict business activities. अब क्या हुआ, उन्होंने अपने कार्य, जो उनका ट्रेड था, उनका जो मर्चेंट्स का जो व्यापार था, उन्होंने उसको फैलाने के लिए और ऐसी कोई भी जो कॉलोनियल जो एक्टिविटीज़ थी उनका विरोध किया, जिसके कारण उनकी व्यावसायिक गतिविधियों में रुकावट आती थी, ठीक है। यानी उन्होंने वो क्या चाहते थे कि मैं हमारा जो व्यापार है वो फैल जाए, तो इसलिए क्या था, चारों तरफ फैल जाए तो हमें प्रॉफिट हो। तो उन्होंने ऐसी जो कोई भी नीति थी जो उनके क्या है इम्पोर्ट्स में, फॉरेन गुड्स में जो उनको आ, वो इम्पोर्ट करते थे फॉरेन गुड्स का, तो उसमें क्या है कोई भी अगर रुकावट आए, यानी कोई भी अगर ऐसी नीति थी कॉलोनियल पॉलिसी जो थी, तो वो उसको क्या करते थे, उसके विरोध में थे। They wanted protection against import of foreign goods and the rupees sterling foreign exchange ratio with would discourage import. और क्या थी, वे विदेशी वस्तुओं के जो उनका इंपोर्ट करते थे उससे सुरक्षा चाहते थे, यानी वो ये चाहते थे कि जो विदेशी वस्तुएँ हैं वो इंडिया में ना आए, ठीक है। और जो रुपया और जो स्टर्लिंग जो विदेशी विनिमय था उसमें वो क्या था, बदलाव करना चाहते थे, ठीक है। यानी जो रुपए से और जो विदेशों से जब एक्सचेंज होता है ना, फॉरेन एक्सचेंज, तो क्या था वो रुपये, उस रुपये का और जो विदेशी मुद्रा थी उनमें क्या थे वो बदलाव चाहते थे, जिससे कि आयात में जो है हमारे एक्सपोर्ट्स में जो है इंपोर्ट में जो है वो कमी आ जाए, ठीक है।
To organize business interest they formed Indian Industrial and Commercial Congress in 1920 and the Federation of the Indian Chamber Commerce and Industries in 1927 और उन्होंने क्या किया? अपने जो उनके कॉमर्स और जो उनके व्यावसायिक जो हित थे उनको संगठित करने के लिए उन्होंने 1920 में एक भारतीय औद्योगिक व्यावसायिक, ठीक है, कांग्रेस की स्थापना की और 1927 में उन्होंने भारतीय वाणिज्य उद्योग परिसंघ जो है उसकी स्थापना की। ठीक है, यानी 1920 में उन्होंने Indian Industrial and Commercial Congress की उसको बनाया और 1927 में उन्होंने Indian Chamber of Commerce and Industries जो है उसकी एक संगठन को बनाया। Led by prominent industries like Purushottamdas Thakurdas and the G D Birla, the industrialist attacked colonial control over the Indian economy and support the civil disobedient movement when it was the first launched. और जो बड़े बड़े उद्योगपति थे जैसे पुरुषोत्तम दास, ठाकुर दास और जी डी बिरला जो थे, इन्होंने क्या किया, इन्होंने जो है उद्योगपतियों ने भारतीय जो अर्थव्यवस्था थी उस पर औपनिवेशिक नियंत्रण का जो है कॉलोनियल जो रूल था उसका विरोध किया और जो सबसे पहले जो सिविल डिसोबीडिएंट मूवमेंट स्टार्ट हुआ था तब उन्होंने इसमें उसका समर्थन किया था, ठीक है। और उन्होंने इस आंदोलन को इकोनॉमिक रूप से हेल्प करने के लिए भी किया था, हेल्प भी की थी, ठीक है। लेकिन इन्होंने जो आयातित जो वस्तुएँ थी, यानी जो बाहर से वस्तुएँ मंगाई जाती थी, वस्तुओं को खरीदने और बेचने से मना कर दिया था, क्योंकि ना तो हम बाहर से आने वाली जो वस्तुएँ हैं उनको खरीदेंगे ना उनको हम बेचेंगे, ठीक है। Most businessmen come to see Swaraj as time when colonial restriction on business would no longer exist and trade and industry would flourish without constraint. और बहुत सारे जो ज़्यादातर जो ये बिजनेसमैन थे, ठीक है, वो स्वराज को एक ऐसे युग के रूप में देखते थे जहाँ क्या होगा, उनके कारोबार पर किसी भी तरह की पाबंदी नहीं होगी, ठीक है, और व्यापार और उद्योग जो है वो आ, बिना किसी रुकावट के अपने ढंग से जैसा वो चाहते हैं उस तरीके से वो क्या है फ्लोरिश हो पाएगा, वो आगे बढ़ पाएगा, ठीक है। But the, uh, but failure of uh, but after the failure of round table conference, business group were no longer uniformly enthusiastic. और लेकिन जब क्या हुआ, जो गोल ये हमारा राउंड टेबल था, जब ये फेल हो गया तो जितने भी ये बिजनेस ग्रुप थे, व्यावसायिक जो संगठन थे, उनका उत्साह भी क्या हो गया, वो कम पड़ गया, ठीक है। और उन्होंने उग्र गतिविधियों में उन्होंने क्या किया, उसमें पार्टिसिपेट करना शुरू कर दिया, ठीक है। यानी वो क्या है, आ, बहुत ज़्यादा हिंसक रूप से जो है इस तरीके से एक्टिविटीज़ में पार्टिसिपेट करने लगे। और वे क्या है, जो बहुत लंबी समय तक, ठीक है, And worried about the prolonged and disruption business as well as the growing influence of socialism um, among amongst the younger member of the Congress. और वो क्या है, एक बहुत ज़्यादा लंबे समय से ऐसी अशांति की आशंका में थे, उन्हें लग रहा था कि ज़्यादा लंबे समय से कोई ना कोई अशांति होगी। और कांग्रेस के युवा सदस्य जो थे वो भी समाजवाद के जो इफ़ेक्ट था उनसे क्या है वो बहुत ज़्यादा डरे हुए थे, ठीक है। The industrial working class did not participate in the civil disobedience movement in large number except in Nagpur and region. और जो बहुत सारे औद्योगिक जो श्रमिक थे, यानी श्रमिक वर्ग ने क्या हुआ, जैसे नाग, नागपुर को छोड़कर और कहीं भी बहुत बड़ी मात्रा में इन लोगों ने पार्टिसिपेट नहीं किया, ठीक है। यानी लेबर्स ने इसमें जो हमारे जो औद्योगिक श्रमिक थे उन्होंने इंडस्ट्रियल वर्किंग ने क्लास ने इसमें पार्टिसिपेट नहीं किया था, सिर्फ जो नागपुर के लोग थे उन्होंने पार्टिसिपेट किया था। As, as the industrialist came closer to Congress, workers stayed aloof. और जो क्या था कि जैसे जैसे but it spirit of that some worker did participate in civil disobedience movement, selectively adopting some of the ideas of Gandhian program, um, program like boycott of foreign goods and apart their own movement against low wages the and the poor working condition. ले, आ, लेकिन बहुत सारे उद्योगपति थे, जैसे वो नज़दीक आ रहे थे तो उसकी वजह से क्या है कांग्रेस जो है वो अलग हो रही थी, ठीक है। फिर भी बहुत सारे मजदूरों ने क्या किया, उन्होंने सिविल डिसोबीडिएंट मूवमेंट में पार्टिसिपेट किया, बट उन्होंने क्या किया था कि जो आ, विदेशी जो वस्तुएँ थी उनका क्या किया था, उनको बायकॉट किया था। और जैसे कुछ गांधी जी के जो विचार थे, ठीक है, गांधीवादी विचारों को उन्होंने कम वेतन या खराब जो स्थिति थी उसके खिलाफ अपनी लड़ाई में से जोड़ लिया था, यानी वो गांधी जी के विचारों को के थ्रू उसके द्वारा अपनी लड़ाइयाँ लड़ रहे थे, उन्होंने गांधी जी के विचारों को एक्सेप्ट किया था, ठीक है। यानी लो वेजेस, कम वेतन की जो थी उनकी वर्किंग कंडीशन खराब थी, इन सब चीज़ों के खिलाफ। There were strike by the railway worker in 1930, 1930 में छोटे नागपुर में जो थी, वहाँ पर क्या, सॉरी, 1930 में जो रेलवे के जो मजदूर थे उन्होंने स्ट्राइक कर दी थी। और ना जो डॉक वर्कर्स थे, ठीक है, यानी जो गोदाम में काम करते थे, वो क्या 1932 में उन्होंने भी स्ट्राइक कर दी थी। और 1930 में हज़ारों जो वर्कर थे छोटा नागपुर के जो टीन माइंस में काम करते थे, ठीक है, उन्होंने गांधी की जी की टोपी पहनकर रैली निकाली और जो बहिष्कार अभियान था उसमें पार्टिसिपेट किया, ठीक है, जो उनका बायकॉट कैंपेनिंग उन्होंने शुरू कर दी। But the Congress was reluctant to include worker demand as part in its programme of struggle. लेकिन क्या हुआ कि जो कांग्रेस थी वो अपने जो उनके प्रोग्राम से उन्होंने उसमें मजदूरों की मांग को क्या है शामिल नहीं किया, वो उसमें हिचकिचा रही थी, ठीक है। और कांग्रेस को लगता था कि अगर कि जो बड़े बड़े उद्योगपति हैं वो आंदोलन से दूर चले जाएँगे तो जो हमारी जो ये इम्पीरियल फोर्स है, इनकी ताकत क्या है, इनकी ताकत में फूट पड़ जाएगी, ठीक है। ताकत में आ, क्या है, फूट पड़ेगी, क्योंकि जो ये जो इंडस्ट्रियलिस्ट है ये लोग दूर चले जाएँगे तो अपने आप ताकत कम हो जाएगी। Another important feature of civil disobedience movement was large scale participant of the movement. और दूसरा ये जो सिविल डिसोबीडिएंट मूवमेंट का जो एक दूसरा फीचर है, इसमें क्या था कि इसमें बहुत बड़े पैमाने पर वुमेन्स ने पार्टिसिपेट किया था। During Gandhi ji salt march thousand of women came out their homes to listen him. और सॉल्ट मार्च के दौरान जो गांधी जी की जो है हज़ारों औरतें गांधी जी की बातों को सुनने के लिए अपने घर से बाहर आ जाती थी। उन्होंने क्या किया, उन्होंने बहुत सारे प्रोटेस्ट मार्च में पार्टिसिपेट किया, ठीक है। और उन्होंने जो नमक बनाने का जो गांधी जी ने लो नमक बनाकर लो को तोड़ा था, उन्होंने उसमें भी पार्टिसिपेट किया। And picked foreign cloth liquor shop, और उन्होंने क्या किया, जो विदेशी कपड़े या शराब की दुकानें थी वहाँ पर भी पिकेटिंग शुरू कर दी थी। और बहुत सारी जो वुमेन्स थी उनको क्या है, जेल भी भेज दिया गया था। In urban areas these women were from high caste families, लेकिन अर्बन एरियाज़ में, शहरों में क्या थी, ज़्यादातर औरतें क्या थी, वो हाई क्लास की थी, ठीक है, जो इस मूवमेंट में जो है पार्टिसिपेट कर रही थी। लेकिन जो विलेज थे, जो रूरल एरियाज़ थे, वहाँ पर ये क्या थी, ये जो लेडीज़ थी वो बहुत क्या है, रिच किसानों मतलब रिच फैमिली से थी, किसान फैमिली से थी, और उन्होंने इसमें पार्टिसिपेट किया था। तो गांधी जी ने जब moved by Gandhiji called, they began to see service to the, the nation as sacred duty of the women. और क्या किया फिर जब गांधी जी ने इन गांधी जी ने इनका इन्हें बुलाया तो औरतों को राष्ट्र सेवा, राष्ट्र की सेवा करना अपना क्या है, पवित्र जो है, इन्हें अपना सबसे फर्स्ट ड्यूटी दिखाई दी कि हमें गांधी जी ने बुलाया तो हम क्या है अपनी, ये हमारी प्रायोरिटी है, ठीक है। तो उन्होंने राष्ट्र की सेवा करना अपनी ड्यूटी समझी। ये the increase public role did not necessarily means by radical change in way of position of the women was virtualized. लेकिन जो सार्वजनिक भूमिका में इस वृद्धि का अर्थ ये नहीं है कि औरतों की स्थिति में बहुत ज़्यादा परिवर्तन आया, उनकी जो है पोजीशन एज यूजुअल थी, जैसे भी रहते थे। Gandhi ji was convicted with the uh, that it was the duty of women to look after home and hearth, be good mother as good view. और गांधी जी का मानना था कि घर में घर को चलाना, घर में जो चूल्हा चौका करना है, ठीक है, घर यानी घर को संभालना और एक अच्छी माँ बनना, अच्छी पत्नी बनना, ये सारे काम जो हैं औरतों के सबसे जो है बड़े कर्तव्य हैं, ठीक है, ये उनकी ड्यूटी है। And for a long time the Congress was reluctant to allow women to hold any position authority within the organisation. लेकिन बहुत लंबे समय तक कांग्रेस ने अपने किसी भी इम्पोर्टेंट जो पद था उस पर औरतों को जगह देने जगह नहीं देती थी वो, ठीक है। और कांग्रेस को उनकी प्रतीक जो जो उनकी सिंबॉलिक प्रेजेंस थी, ठीक है, उसमें ही सिर्फ दिलचस्पी थी, यानी वो उनकी सिर्फ सिंबॉलिक ही नाम प्रेजेंस ही चाहती थी कांग्रेस।